तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से चार चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं। चैप्टर नंबर 20, 21, 22, 23, 20 से लेकर 23 चैप्टर तक टोटल चार चैप्टर हो रहा है। और आज के इस मात्र एक वीडियो में हम लोग इन चारों चैप्टर को एकदम शॉर्ट कट में लेकिन हर एक पॉइंट को कवर करते हुए कंप्लीट करेंगे। एक वीडियो में चार चैप्टर कंप्लीट करना आसान बात नहीं है, लेकिन हाँ मैं पूरी कोशिश करूँगी कि शॉर्टकट में और हर एक पॉइंट को कवर कराते हुए कंप्लीट कराऊं। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन आप लोगों को अंत तक बने रहना है और हर एक चैप्टर को यानी कि चारों चैप्टर को कंप्लीट करना है, ठीक है ना। चलिए, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिना देर किए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और आप लोग स्टार्टिंग में वीडियो को लाइक शेयर करके मोटिवेशन बढ़ा दे, जोश जुनून बढ़ा दे, क्योंकि आप लोगों के ये लाइक शेयर से ही हमें मोटिवेशन मिलता है निरंतर क्लास लेते रहने की। तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, आप लोग के छोटे बड़े जितने भी भाई बहन हैं चारों तरफ जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं। और हाँ, एक और बात, इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को जो चैप्टर नंबर 19 तक पढ़ाई थी ना, चैप्टर नंबर 19 का नाम है हम नौजवां हैं, जो कि एक नज़्म है और राइटर है परवेज़ शादी। तो इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को सिर्फ चैप्टर नंबर 19 के राइटर के बारे में यानी कि परवेज़ शादी के बारे में पढ़ाकर और वीडियो का द एंड कर दी थी। और जो नज़्म है ना हम नौजवां हैं, उसका तशरीह मैं नहीं की थी। तो सबसे पहले हम लोग उसी नज़्म का तशरीह कर लेते हैं, यानी कि उस नज़्म के प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं अर्थ बता देती हूँ। और उसके बाद से हम लोग चैप्टर नंबर 20, जो कि ये भी क्या है, bijli ka khamba, एक नज़्म है, और 21 चैप्टर नज़्म बहुत आसान थी पहले, ये भी एक नज़्म है। इन दोनों चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और फिर 22 23 एक एक करके सभी चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले हम नौजवान हैं यानी कि चैप्टर नंबर जो 19 है उसको पढ़कर और अर्थ बता देती हूँ। इस नज़्म के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मतलब बता दे रही हूँ, ठीक है ना। तो देखिए नज़्म कुछ इस तरह से है। राइटर के बारे में मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ इसके पहले वाले वीडियो में, बस ये नज़्म को पढ़कर तशरीह नहीं की थी, तो अभी मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, तशरीह कर दे रही हूँ, यानी कि मतलब बता दे रही हूँ। चलिए देखिए, लिखा है इस नज़्म में, हम नौजवां हैं जाने बहारा मर्ग ख़िज़ां हैं, शादाबियों का गुलशन बदामा एक कारवां हैं, जामो सुबह की कैफ़ व नमो रूह तपा हैं, हम आतिश गुल की रक्स करती चिंगारियाँ हैं, हम नौजवां हैं। देखिए ये नज़्म जो है ना परवेज़ शादी तब लिखे लिखे थे जब वे कलकत्ता गए थे और वहाँ पर नौजवानों का जो जलसा जुलूस निकला हुआ था देखे थे, और नौजवानों के जोश और जुनून को देखते हुए उन्हीं के ऊपर ये नज़्म लिखे हैं। और इस नज़्म में पूरी तरीके से इस बात का ज़िक्र है कि नौजवान जो है ना उनकी सोच किस तरह से है, उनके उनके ख़यालात और जज्बात को इस नज़्म में डाल दिया गया है। यहाँ पर नौजवान बोल रहे हैं कि हम नौजवान हैं और बहारों में जान, जान बहारा यानी कि बहारों में जान हमारी ही वजह से आती है।
हम जहाँ भी जाते हैं ना, पतझड़ का मौसम ख़त्म हो जाता है और चारों तरफ हरियाली छा जाती है। ठीक है, गुलशन में शादाबी हमारी ही वजह से आती है। जिस तरह एक फूल के अंदर चिंगारी होती है ना, उसी तरह हम नौजवानों के अंदर भी एक चिंगारी है अपने देश के लिए, अपने देश को तरक्की की रास्ते पर चलाने के लिए। मतलब हम अपने देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, देश के कुछ, देश के लिए कुछ करने के लिए हमारे अंदर एक तरह से चिंगारी है। वह हूँ दफातर या दर्सगाहें या कारखाने, जज्बात के या अफकार के हूँ वह आशियाने, सब्ज़े के मसनद काले धुएँ के शामियाने, सुनकर सदाए साज जवानी सब नग़मे ख्वाह हैं, हम नौजवान हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि वह हूँ दफातर, चाहे दफ्तर हो या फिर कोई फैक्ट्री हो या फिर घर हो या फिर स्कूल कॉलेज, आसमान हो या फिर ज़मीन हो, चारों तरफ जिधर देखो तुमको नौजवान ही देखने को मिलेंगे, यानी कि चारों तरफ नौजवान ही नौजवान हैं। भीगी हंसी फिर कैफ़ो नमू का हक मांगती है, तस्कीन ज़ौक़ जामो सुबह का हक मांगती है, बज़्म जवानी में हाय हूँ का हक मांगती है, बारूद मलकर किसको डराती है, ये झूरिया हैं, हम नौजवान हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो हमारा देश है ना, ये हमसे कुछ मांगती है, बारूद मलकर ये हमें डराती है और हमसे ये मांगती है। क्या मांगती है? कहती है हम नवा हम नौजवानों से ये देश कि देखो नौजवानों, हम तुम पर ही निर्भर हैं और तुम इस देश के लिए काम करो, इस देश को तरक्की के रास्ते पर लेकर चलो। तुम जहाँ भी जाओ, इस देश के किसी भी हिस्से में रहो, तुम जहाँ पर भी जाओ वहाँ वहाँ के जगह को खूबसूरत बना दो, वहाँ की परेशानियों को तुम दूर करो और चारों तरफ सुख और शांति पैदा करो, यानी कि अपने देश को विकसित करो। ये जो है ना देश नौजवानों से मांग रही है और बारूद मलकर ये डरा रही है कि ए नौजवानों, तुम अपने देश के लिए कुछ करो, ठीक है ना। तो ये जो है ना देश हमसे कुछ मांगती है, बज़्म जवानी में हाय हूँ का हक मांगती है, ठीक है ना। हमारे सामने जितनी भी प्रॉब्लम है उसको दूर करो और इस देश को खूबसूरत बनाओ। शोले गज़ब के रहते हैं रक्सा कल्ब व जिगर में, ठीक है ना। यहाँ पर बोला जा रहा है, नौजवान खुद कह रहे हैं कि हमारे अंदर, हमारे दिल व जिगर में, हमारे दिल व जान में एक गज़ब का शोला भड़क उठा है। सांसें हमारी सूरज की किरणें शौक़ के शहर में, सुराख कर दे जुल्मत कदों की दीवार व दर में, सोच दरों से अपनी निगाह आतिश फ़िसा है, हम नौजवान हैं। यानी कि बोल रहे हैं नौजवान की शुभ दिन के शौक़ में, अच्छे दिनों के शौक़ में हमारे दिल व जिगर के अंदर एक शोला भड़क उठा है। हमारी जो सांसें हैं ना सूरज की किरणों की तरह गर्म हो गई हैं, ठीक है। और ये जलन ऐसी है कि ये अंधेरे में भी रोशनी कर दे, ठीक है। ये जलन ऐसी है, हमारे दिल व जिगर में ऐसा शोला भड़क उठा है कि सुराख कर दे जुल्मत कदों की दीवार व दर में, दीवार में भी सुराख कर सकती है। ये जलन जो है ना हमारे आँखों पर साफ साफ दिखाई दे रही है, आँखों में आँखें ऐसा लग रहा है कि ज्वाला ज्वालामुखी बन गई हैं।
बाग निशात हुस्न मोहब्बत लेकर रहेंगे, सुबह तबस्सुम शाम मुसरत लेकर आएंगे, जो छिन गई है वो अपनी जन्नत लेकर रहेंगे, बेकार बरहम बूढ़े जहन्नुम के पासबान हैं, हम नौजवान हैं। बोल रहे हैं यहाँ पर नौजवान कि हम नौजवान हैं और हमसे जो बाग छिन गई थी ना वो हम वापस लेकर रहेंगे, हुस्न मोहब्बत लेकर रहेंगे, सुबह और शाम ये हम वापस लेकर आएंगे, जो हमसे जन्नत छिन गई थी ना वो जन्नत हम लेकर रहेंगे। ठीक है, भले जन्नत का जो रखवाला है वो हमसे कितना भी नाराज़ हो, लेकिन हम हमसे जो छिन गया है वो जन्नत लेकर रहेंगे, हमसे जो बाग छिन गई है वो हम लेकर रहेंगे। बेकार बरहम बूढ़े जहन्नम के पासबां हैं, हम क्या हैं, नौजवान हैं, हमारे लिए कोई भी काम असंभव नहीं है, हम हर काम को संभव कर सकते हैं। ठीक है ना। और यहाँ पर हो जाता है ये नज़्म कंप्लीट। ठीक है ना। तो ये नौजवानों का ख्यालात था जो कि इस नज़्म में ज़ाहिर किया गया था, लिख कर जो है ना परवेज़ शादी बताए थे कि नौजवान किस तरह की सोच विचार रखते हैं। अब चलिए फटाफट हम लोग चैप्टर नंबर 20 कंप्लीट कर लेते हैं। 20वां जो चैप्टर है इसका नाम है bijli ka khamba और 21वां का नाम है नज़्म बहुत आसान थी पहले। देखिए 20 और 21 दोनों चैप्टर जो है ना नज़्म यानी कि कविता है। Bijli ka khamba यानी कि ये भी एक नज़्म है, नज़्म बहुत आसान थी पहले ये भी एक नज़्म है, यानी कि दोनों कविता है। और इन दोनों कविता यानी कि इन दोनों नज़्म के जो राइटर हैं, नज़्म निगार जो हैं वो एक ही हैं। क्या नाम है उनका? निदा फाजली। यानी कि bijli ka khamba इस नज़्म के नज़्म निगार लिखने वाली लिखने वाले जो है ना वो निदा फाजली हैं। और इक्कीस चैप्टर यानी कि नज़्म बहुत आसान थी पहले, इस नज़्म के भी जो नज़्म निगार हैं लिखने वाले वो है निदा फाजली। ठीक है, यानी कि दोनों नज़्म दोनों चैप्टर के राइटर कौन है? निदा फाजली, याद रखिएगा। अब सबसे पहले निदा फाजली के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है चलिए उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं और फिर मैं आप लोगों को इन दोनों नज़्म यानी कि इन दोनों कविता के प्रत्येक लाइन को पढ़कर तशरीह कर दूँगी, यानी कि मतलब बता दूँगी। ठीक है ना। तो सबसे पहले समझते हैं निदा फाजली के निदा फाजली के बारे में। इनकी पैदाइश हुई थी ग्वालियर में, बस इतना ही आप लोगों को जानना है कब हुई थी। ठीक है ना, पूरा डिटेल्स नहीं बताया गया है, बस इतना याद रखिएगा कि निदा फाजली की पैदाइश जो है ना वो ग्वालियर में हुई थी उन्नीस सौ चौंसठ नहीं तो पैंसठ ईस्वी में। इनके वालिद, वालिदा और बहनें जो है ना पाकिस्तान के कराची में जाकर बस गए थे। निदा फाजली के वालिद यानी कि पिता, वालिदा यानी कि माँ और इनकी जितनी भी बहनें थी ना वो पाकिस्तान के कराची में जा बसे थे। लेकिन निदा फाजली पाकिस्तान नहीं गए, ये हिंदुस्तान में ही रहे। क्यों? क्योंकि इनकी पढ़ाई लिखाई चल रही थी हिंदुस्तान में ही और ये हिंदुस्तान में ही पढ़ना पसंद किए और हिंदुस्तान में ही रहना पसंद किए। ठीक है ना, ये पाकिस्तान नहीं गए, हिंदुस्तान में अपनी पढ़ाई मुकम्मल की और उसके बाद से गज़ल और नज़मों के अलावा इन्होंने दोहे भी लिखे। यहाँ तक कि ये हिंदुस्तान में अलग अलग जगहों पर नौकरी भी किए थे। उर्दू और हिंदी के पत्रिका से से भी संबंधित रहे।
नगमा निगारी भी किए, यानी कि नगमा भी लिखे हैं, फिल्में भी लिखे थे, अलग अलग जगह पर इन्होंने जॉब किया था और जिस जिस क्षेत्र में इन्होंने जॉब किया था ना, नौकरी की थी, उस उस क्षेत्र में इनको बहुत ही शोहरत हासिल हुई थी। लेकिन निदा फाजली आखिर में गज़ल और नज़्म लिखना स्टार्ट कर दिए और ये ज़्यादातर गज़ल और नज़्म निगार के तौर पर मशहूर हो गए, ठीक है ना। मतलब इनको शोहरत सबसे ज़्यादा, इनको अगर लोग पहचाने तो गज़ल और नज़्म निगार के तौर पर। हालांकि ये जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, रिसाला यानी कि पत्रिका में भी काम किए थे, पत्रिका से भी जुड़े रहे थे, यहाँ तक कि नगमा निगारी फिल्में भी लिखे थे, हर एक कैटेगरी में इन्होंने काम किया था और इस वजह से हर एक क्षेत्र में इनको शोहरत मिली क्योंकि ये कोई भी काम करते थे, कोई भी नौकरी करते थे तो दिल से करते थे, हंड्रेड परसेंट समर्पित होकर करते थे। इस वजह से इनको हर एक क्षेत्र में शोहरत मिली थी। लेकिन सबसे ज़्यादा जब इनको शोहरत मिली ना, वो मिली थी गज़ल और नज़्म लिखने पर, ठीक है ना, ये याद रखना है। और गज़ल और नज़्म के अलावा इन्होंने दोहे भी लिखे थे। आगे बढ़ते हैं, इनके कुछ शेरी मजमुए का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, याद रखना है। शेरी मजमुआ मतलब शेर व शायरी का किताब, तो इनके कुछ शेर व शायरी की किताब भी प्रकाशित हुए हैं। नाम देखिए लिखा हुआ है, लफ्ज़ों का पल, मोर नाच, आँख और ख्वाब के दरमियान, खोया हुआ सा कुछ, शहर मेरे साथ चल, ज़िंदगी की तड़प। ये सब क्या है, शेरी मजमुआ है, यानी कि शेर व शायरी का किताब है, निदा फाजली का लिखा हुआ। और उसके बाद से निदा फाजली जो है ना, उर्दू और हिंदी में इन्होंने एमए की डिग्री हासिल की थी। ये इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, इनके कुछ तसनीफ़ यानी कि क्रिएशन ही समझिए। क्रिएशन का मतलब क्या, इन्होंने कौन कौन सी किताबें लिखी और किस किस चीज़ की, नावल की, खाका की, शायरी की, यही इसी को तो कहते हैं क्रिएशन, ठीक है। मतलब इन्होंने क्या क्या क्रिएट किया। तो सबसे पहले तसनीफ़ का नाम, ये ये भी तो तसनीफ़ ही है। अभी मैं आप लोगों को शायरी की किताब का नाम यहाँ पर लफ्ज़ों का पल, मोर नाच, आँख और ख्वाब, ये भी क्रिएशन ही है निदा फाजली का, यानी कि ये भी तसनीफ़ ही है। उसी तरह मुलाकातें, ये भी किसकी तसनीफ़ है, तो ये निदा फाजली की तसनीफ़ है, यानी कि मुलाकातें जो है ना निदा फाजली की लिखी हुई किताब तनकीद है। ये क्या है, तनकीद है। उसी तरह दीवारों के बाहर, ये एक नाविल है। दीवारों के बीच, ये भी एक नाविल है। नाविल को इंग्लिश में कहते हैं नोवेल, याद रखना है आप लोगों को। और चेहरे, चेहरे ये जो है ना, ये एक खाका है। दुनिया मेरे आगे, दुनिया मेरे आगे, ये भी एक खाका है, वगैरह वगैरह। ये सब किसकी तसनीफ़ है, तो निदा फाजली की तसनीफ़ है, यानी कि निदा फाजली के द्वारा ये सारा जो है ना नाविल, खाका वगैरह लिखा गया है। और USA, UAE, Germany, Bangladesh, Pakistan, England और मॉरिशस वगैरह, इन सभी देशों में निदा फाजली की शायरी फैली हुई थी, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। ये मतलब देश विदेश चारों तरफ इनकी शायरी की चर्चा हो रही थी, बहुत ही फेमस शायर थे। आगे बढ़ते हैं, इनको अवार्ड भी मिला था, साहित्य अकेडमी अवार्ड याद रखिएगा, शिखर सम्मान, गालिब अवार्ड और खुसरू अवार्ड, ये सभी अवार्ड जो है ना निदा, निदा फाजली को मिले थे, ठीक।
तो यहाँ पर हो गया निदा फाजली के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट, बस इतना ही आप लोगों के बुक में दिया गया है। अब चलिए ये जो नज़्म है दोनों, bijli ka khamba और नज़्म बहुत आसान थी पहले, ये दोनों नज़्म यानी कि दोनों चैप्टर के प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं उसका अर्थ बता देती हूँ, ठीक है। और आप लोग ध्यान से सुनिएगा क्योंकि क्वेश्चन पूछ देता है सब्जेक्टिव में तशरीह करने के लिए, तशरीह करने के लिए पूछ देता है कभी-कभी। तो देखिए bijli ka khamba ये नज़्म है, लिखा गया है इसमें कि कई साल गुजरे इसी रह गुज़र पर किसी पेड़ की ठंडी छाँव तले में अंधेरों में गुमसुम सा बैठा हुआ था। Bijli ka khamba इस नज़्म का टाइटल है, यानी कि डायरेक्ट समझ में आ जा रहा है कि बिजली के खंबे के ऊपर ही ये नज़्म लिखा गया है और इसमें कुछ बिजली के खंबे से रिलेटेड ही बातें बताई गई है। अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं। यहाँ पर जो शायर है ना वो कह रहे हैं कि कई साल गुजर गए इसी रह गुजर पर, यानी कि इसी रास्ते पर किसी पेड़ के ठंडी छाँव तले में अंधेरे में मैं गुमसुम सा बैठा हुआ था, ठीक है ना। और कई अजनबी राहगीरों ने मुझको मेरा नाम ले लेके आवाज़ें दी थी, फ़िज़ाओं में हलचल सी होने लगी थी। मगर दोस्त यह बात है उन दिनों की। यहाँ पर बोला जा रहा है कि कई अजनबी राहगीरों ने, जो लोग मुझको नहीं जानते थे, जो अजनबी थे, वो भी मेरा नाम लेकर आवाज़ दे रहे थे। मतलब कि जब कई साल पहले की बात है, जब मैं इसी रास्ते पर पेड़ हुआ करता था और पेड़ के छाँव में मैं बैठा करता था, ठीक है ना, गुमसुम सा, सभी लोग यहाँ पर आ, आते जाते रहते थे, अजनबी भी जो है ना मेरा नाम लेकर आवाज़ें देते थे। मतलब पहले के ज़माने में लोगों के बीच अपनापन था, चाहे गैर भी लोग हो, मतलब अजनबी भी हो, लेकिन फिर भी एक दूसरे का हाल चाल पूछ लिया करते थे, ठीक है ना। और सभी लोग बाहर निकल कर पेड़ के नीचे इकट्ठा में इकट्ठे में बैठते थे और बातें होती थी, अपने दुख सुख की बातें होती थी। और पहले के लोगों के बीच अपनापन था, फ़िज़ाओं में हलचल सी होने लगी थी। मगर दोस्त यह बात उन दिनों की है, यहाँ कोई bijli ka khamba नहीं था, मगर चांद का नूर मैला नहीं था। बोला जा रहा है कि यह बात उन दिनों की है, कई साल पहले की है, जब कोई bijli ka khamba नहीं था लेकिन चांद का नूर मैला नहीं था। मतलब कि उस वक्त कोई bijli ka khamba तो नहीं था, लेकिन चांद का जो नूर है ना, चांद की रोशनी से ही सारा जग रोशन हुआ करता था। चांद का नूर उस वक्त मैला नहीं था, उस वक्त चांद की रोशनी ही हमारे लिए काफ़ी थी। और उस चांद की रोशनी में, चांद के नूर में हम पेड़ के छाँव के नीचे, मतलब पेड़ के नीचे बैठते थे रात को। सभी लोग इकट्ठे में, गांव के लोग इकट्ठे होते थे और एक दूसरे से बातें करते थे। पहले के लोगों के बीच अपनापन था, लेकिन अब अभी के ज़माने में देखो, अभी के ज़माने में सड़कें सुनसान हो चुकी है। सड़कों के किनारे जो है ना bijli ka khamba कुछ कुछ दूरी पर लगा हुआ है और उस बिजली के खंबे से जो बल्ब जल रही है ना, बल्ब की रोशनी से चांद की जो रोशनी है वो फीकी पड़ गई है।
यानी कि चांद की रोशनी फीकी पड़ जा रही है बिजली के खंभे में जो बल्ब लगा है ना उसकी रोशनी से। अब कोई घर से बाहर नहीं निकलता है, सभी लोग अपने ही घर में हैं। अब सड़कें सुनसान हो चुकी है, अब सड़क के किनारे पेड़ होने के बजाय बिजली के खंभे लगे हुए हैं। अब कोई घर से बाहर नहीं निकल रहा है। अब अभी के ज़माने में अपनापन ख़त्म हो चुका है और ये सही बात है, धीरे धीरे सारा अपनापन ख़त्म होते जा रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हो गया चैप्टर नंबर 20 कंप्लीट। अब चलिए हम लोग चैप्टर नंबर 21 जो है नज़्म बहुत आसान थी पहले, इसको समझ लेते हैं। इसमें देखिए टाइटल से ही पता चल रहा है नज़्म बहुत आसान थी पहले। शायर जो है ना इसमें नज़्म के बारे में बताए हैं कि नज़्म पहले लिखनी बहुत ही आसान थी। देखिए लिखा गया इसमें कि नज़्म बहुत आसान थी पहले, घर के आगे पीपल के शाखों से उछलकर, आते जाते बच्चों के बस्तों से निकलकर, रंग बिरंगी चिड़ियों की चहकारियों में ढलकर जब मेरे घर में आती थी, मेरे कलम से जल्दी जल्दी खुद को पूरा लिख जाती थी। यहाँ पर जो है ना शायर निदा फाजली वो बताने की कोशिश किए हैं कि पहले नज़्म लिखनी बहुत आसान थी। घर के आगे पीपल के शाखों, पीपल का जो पेड़ है ना उसके शाखों से उछलकर आते जाते बच्चों के बस्तों यानी कि स्कूल बैग से निकलकर रंग बिरंगी चिड़ियों के चहकारियों में ढलकर जब मेरे घर में आती थी ना, तो ये जो नज़्म है मेरे कलम से जल्दी जल्दी खुद को पूरा लिख जाया करती थी। अब सब मंजर बदल चुके हैं, छोटे छोटे चौराहों से चौड़े रास्ते निकल चुके हैं, बड़े बड़े बाज़ार पुराने गली मोहल्ले निकल चुके हैं। नज़्म से मुझ तक अब मीलों लंबी दूरी है। अब बोल रहे हैं निदा फाजली जो शायर है वो कह रहे हैं कि अब सब मंज़र बदल चुका है, अभी का ज़माना बदल चुका है। जो छोटे छोटे चौराहे हुआ करते थे अब छोटे छोटे चौराहों को हटाकर एक बड़ा सा चौड़ा सा रास्ता बना दिया गया है, यानी कि छोटे छोटे चौराहे से चौड़े रास्ते निकल चुके हैं। जो पुराने गली मोहल्ले थे ना, उन पुराने गली मोहल्ले को ये बड़े बड़े बाज़ार निकल चुके हैं, यानी कि पुराने छोटे छोटे गली मोहल्ले को हटाकर वहाँ पर बड़ा बड़ा बाज़ार बना दिया गया है। नज़्म से मुझ तक अब मीलों लंबी दूरी है। निदा फाजली बोल रहे हैं कि अब नज़्म से और मुझसे जो बीच की दूरी है ना, अब मीलों लंबी दूरी हो गई है, ठीक है ना। अब इन मीलों लंबी दूरी में कहीं अचानक बम फटते हैं, कोख में माओ के सोते बच्चे कटते हैं, मज़हब और सियासत मिलकर नए नए नारे रटते हैं। बहुत से शहरों बहुत से मुल्कों से अब होकर नज़्म मेरे घर जब आती है, इतनी ज़्यादा थक जाती है कि मेरे लिखने के टेबल पर खाली कागज़ को खाली ही छोड़ के रुखसत हो जाती है और किसी फुटपाथ पे जाकर शहर के सबसे बूढ़े शहरी के पलकों पर आंसू बनकर सो जाती है।
यहाँ पर बोल रहे हैं कि निदा फाजली बोल रहे हैं कि नज़्म से और मुझसे अब मीलों लंबी दूरी बनी हुई है, मतलब मीलों लंबी दूरी बन चुकी है। अब इन मीलों लंबी दूरी में कहीं अचानक बम फटते हैं, कोख में माओ के सोते बच्चे कटते हैं, मज़हब और सियासत मिलकर नए नए नारे रटते हैं। यानी कि अब बहुत कुछ बदल चुका है, ठीक है ना। मज़हब, धर्म और पॉलिटिक्स को लेकर नए नए नारे रटे जा रहे हैं। अब एक दूसरे से लोग लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, ठीक है ना। बहुत से शहरों से और बहुत से मुल्कों से अब जब नज़्म जो है ना मेरे घर आती है तो इतनी ज़्यादा थक जाती है, इतनी ज़्यादा थक जाती है कि मेरे लिखने के टेबल पर खाली कागज़ को खाली ही छोड़कर रुखसत हो जाती है और किसी फुटपाथ पर जाकर शहर के सबसे जो बूढ़ा आदमी है ना, बूढ़े शहरी के पलकों पर आंसू बनकर सो जाती है। नज़्म बहुत आसान थी पहले, यानी कि नज़्म पहले लिखनी आसान थी, लेकिन अब नज़्म से और मुझसे मीलों लंबी दूरी बन चुकी है। यहाँ पर निदा फाजली बोल रहे हैं शायद। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बहुत ही अच्छी नज़्म लिखे हैं निदा फाजली। यहाँ पर हो गया चैप्टर नंबर 21 भी कंप्लीट। अब बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 22 पर। आप लोग अंत तक बने रहिएगा। देखिए दो चैप्टर कंप्लीट हो गया है और दो चैप्टर बचा हुआ है। ये छोटा छोटा है, ज़्यादा लंबा नहीं है, इसको भी बहुत जल्द कंप्लीट कर लेंगे। और आप लोग वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे, ठीक है। मात्र दो चैप्टर बचा हुआ है, आप लोग को कहीं जाना नहीं है, वीडियो को बीच में से छोड़ना नहीं है, बस अंत तक बने रहना है। बहुत जल्द कंप्लीट होने वाला है आप लोगों का चैप्टर। देखिए चैप्टर नंबर ट्वेंटी है Khada dinner. बाईसवां चैप्टर का नाम क्या है? Khada dinner. और ये भी एक नज़्म यानी कि कविता ही है और ये नज़्म में भी मज़ाहिया नज़्म है। मज़ाहिया नज़्म मतलब जिस नज़्म को पढ़कर हंसी आए उस तरह के नज़्म को कहते हैं मज़ाहिया नज़्म, यानी कि बहुत ही मज़ेदार ये नज़्म है। मतलब इस नज़्म को पढ़ने के बाद बहुत ही ज़्यादा हंसी आने वाली है, ठीक है ना। मज़ाहिया नज़्म बोलिए या फिर ज़रीफ़ाना नज़्म बोलिए, बात एक ही है। ज़रीफ़ाना नज़्म का भी मतलब होता है जिस नज़्म में हंसी मजाक हो, कमेंट किया गया हो, ठीक है ना, उस नज़्म को कहते हैं ज़रीफ़ाना नज़्म। तो ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है, तो इसमें कमेंट किया गया होगा, तो किस पर कमेंट किया गया है, किस चीज़ पर और किसका मजाक उड़ाया गया है, तो याद रखिएगा ये जो नज़्म है ना, टाइटल क्या है, Khada dinner, यानी कि इसमें Khada dinner पर कमेंट किया गया है और Khada dinner का मजाक उड़ाया गया है। अरे Khada dinner आप लोग समझते हैं ना, dinner का मतलब होता है रात का खाना और Khada dinner यानी कि वैसा रात का खाना जिसको खड़ा होकर खाया जाता हो। अरे बफेट सिस्टम आजकल के शादी बारात में तो यही चल पड़ा है, मतलब जितने भी गेस्ट आए हैं, बाराती आए रहते हैं, उनके लिए खाना खिलाने का प्रबंध तो होना चाहिए ना। तो आजकल हो ये रहा है ना कि बफेट सिस्टम लगा दिया जा रहा है, यानी कि जितने भी गेस्ट आए रहते हैं उनके लिए जब भोजन बनवाया जाता है ना तो अलग-अलग किस्म का भोजन बनवा दिया जाता है। मान लीजिए साठ, सत्तर, बहत्तर किस्म का खाना बनवा दिया गया और हर एक किस्म के खाने को अलग-अलग बर्तन में निकलवा लो और मेज़ पर, टेबल पर हर एक खाने को एक एक करके क्रम से सजा दो। और जितने भी गेस्ट आए रहते हैं, बाराती आए रहते हैं, आप यूँ कह सकते हैं, वो जाते हैं और उनको जो भी भोजन ग्रहण करने का मन किया, यानी कि जो भी खाना उन्हें पसंद आया, प्लेट लेकर जाते हैं और उस खाने में से खुद से ही निकाला जाता है खड़ा होकर, और खड़ा होकर ही खाया जाता है। इसी को तो कहते हैं Khada dinner. अब ऐसा नहीं है कि बैठने का सिस्टम नहीं होता है, बैठने का भी सिस्टम होता है, लेकिन ज़्यादातर लोग खड़े होकर ही खाते हैं। इसी वजह से इस dinner का नाम क्या रख दिया गया है, Khada dinner. और आजकल यही सबसे ज़्यादा चल रहा है, ठीक है। तो इसमें यही Khada dinner का मजाक उड़ाया गया है। मजाक उड़ाने वाले कौन है, मतलब कि इस नज़्म के शायर कौन है, तो वह है सैयद मोहम्मद जाफ़री। तो सबसे पहले सैयद मोहम्मद जाफ़री के बारे में समझ लेते हैं, उसके बाद से मैं इस नज़्म को पढ़ूंगी। और बहुत ज़्यादा हंसी है, मतलब क्या बताएं, एकदम Khada dinner का बहुत ही अच्छे तरीके से मजाक उड़ाए हैं। अरे क्या बोला जाता है, एकदम बेइज्जत कर देना, बेइज्जती बहुत ज़्यादा हुई है इस नज़्म में Khada dinner का। चलिए समझते हैं सैयद मोहम्मद जाफ़री के बारे में। इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को लाहौर में। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था सैयद मोहम्मद अली जाफ़री। देखिए, सैयद मोहम्मद जाफ़री इस नज़्म के नज़्म निगार हैं, लेकिन इनके पिताजी का नाम जो है ना वो सैयद मोहम्मद अली जाफ़री है। बस सैयद मोहम्मद जाफ़री के बीच में मोहम्मद के बाद बस अली लगा दीजिए तो उनके पिता का नाम हो जाएगा। वालिद का नाम क्या है, सैयद मोहम्मद अली जाफ़री, और बस ये अली हटा दो तो राइटर हो जाएंगे सैयद मोहम्मद जाफ़री, ठीक है ना। सैयद मोहम्मद जाफ़री की तालीम तरबियत की बात करें, यानी कि पढ़ाई लिखाई, शुरुआती शिक्षा जो है ना इनकी फूफी जाद भाई सैयद मोहम्मद अबुल अब्दुल्ला रिजवी से मिली थी। यानी कि जो शुरुआती शिक्षा होती है, तालीम और तरबियत, इनके फूफी के भाई थे जिनका नाम था सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला रिजवी, उनसे मिली थी, याद रखना है। अरबी, फ़ारसी, अंग्रेज़ी तीनों में महारत इनको हासिल हो गई थी। बहुत ही अच्छा नॉलेज ये गेन कर कर रखे थे तीनों लैंग्वेज के बारे में, अरबी, फ़ारसी और अंग्रेज़ी यानी कि इंग्लिश। सोचिए, अरबी, फ़ारसी, अंग्रेज़ी तीनों लैंग्वेज में बहुत ही अच्छी पकड़ बन गई थी सैयद मोहम्मद जाफ़री की, ठीक है। मैट्रिक का इम्तहान इन्होंने पास किया था उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को। हिंदी मज़ामीन में बीएससी की डिग्री लेने के बाद आर्ट्स की तरफ मुतवज्जह हुए। सैयद मोहम्मद जाफ़री जो है ना हिंदी सब्जेक्ट से बीएससी की डिग्री हासिल की और उसके बाद से आर्ट की तरफ मुतवज्जह हो गए, यानी कि आर्ट सब्जेक्ट ले लिए। उसके बाद से क्या हुआ, फ़ारसी में इन्होंने एमए किया और फिर फ़ारसी में एमए करने के बाद इन्होंने अंग्रेज़ी यानी कि इंग्लिश में भी एमए किया, ठीक है। तस्वीर कशी, ख़ताती और मिसौरी से दिलचस्पी थी, इसीलिए कॉलेज ऑफ आर्ट्स में दाखिला ले लिए। सैयद मोहम्मद जाफ़री को जो है ना तस्वीर कशी यानी कि पेंटिंग वगैरह करना, ख़त लिखना और संगीत से काफ़ी इनको दिलचस्पी थी, इस वजह से ये कॉलेज ऑफ आर्ट्स में एडमिशन ले लिए। और अब्दुल अब्दुल रहमान चुगताई और फ़िरोज़ुद्दीन ये दोनों से ये दोनों जन से जो है ना सैयद मोहम्मद जाफ़री राय लिया करते थे। मतलब कि यहाँ पर ज़रा आप लोग ध्यान से समझ लीजिए, अब्दुल रहमान चुगताई और फिरोजुद्दीन, ये दोनों जन जो है ना एक तरह से सैयद मोहम्मद जाफ़री के उस्ताद ही समझिए, मतलब कि गाइड किया करते थे, राय दिया करते थे। सैयद मोहम्मद जाफ़री जब भी पेंटिंग करते या फिर ख़त लिखा करते थे, संगीत से रिलेटेड जो भी राय लेनी होती थी ना, इन्हीं दोनों जन से लेते थे, ठीक है। तो समझिए कि ये दोनों जन जो है ना राय देने का काम, गाइड करने का काम करते थे और एक तरह से उस्ताद ही समझिए कि, ठीक। आगे बढ़ते हैं, महकमा इत्तलाआत से वाबस्ता रहे, यानी कि सूचना विभाग से सैयद मोहम्मद जाफ़री जो है ना संबंधित रहे और ये तेहरान भी गए थे, सूचना विभाग से जुड़े जुड़े थे तो उसी से रिलेटेड काम करने के लिए इनको तेहरान भी भेजा गया था, तो तेहरान गए थे और उसके बाद से सूचना विभाग से इनका रिटायरमेंट हो गया उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को रिटायर हो गए ये। मज़ाहिया शायरी का मजमुआ का नाम दिया गया है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मज़ाहिया शायरी का मजमुआ मतलब वैसा शेर व शायरी का किताब जिसको पढ़ने के बाद हंसी आए, हंसी मजाक वाली किताब, शेर व शायरी की किताब को कहते हैं मज़ाहिया शायरी का मजमुआ, तो उसका नाम है शूख़ तहरीर, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है। और सैयद मोहम्मद जाफ़री का इंतकाल हो गया था सात जनवरी उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी को। और यहाँ पर हो जाता है फाइनली सैयद मोहम्मद जाफ़री के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट। इतना ही आप लोगों के बुक में दिया गया है, याद रखिएगा। अब चलिए इस नज़्म में किस तरह से Khada dinner का मजाक उड़ाए हैं सैयद मोहम्मद जाफ़री, किस तरह से बेइज्जती की है, वो मैं आप लोगों को पढ़कर और मतलब बताती हूँ, ठीक है ना। तो ये आ गया, लिखा गया है, Khada dinner है गरीबुल दयार खाते हैं, बने हुए शत्र बेमुहार खाते हैं और अपनी मेज़ पर होकर सवार खाते हैं, कुछ ऐसी शान से जैसे उधार खाते हैं। शिकम गरीब की यूँ फर्स्ट एड होती है, dinner के साय में फ़ौजी परेड होती है। यहाँ पर बोल रहे हैं सैयद मोहम्मद जाफ़री Khada dinner को कि Khada dinner है, खाना dinner में Khada dinner जो है ना उसमें लोग ऐसे खाते हैं जैसे कि कोई गरीब खा रहा हो, जाकर खड़ा होकर अपने से खुद से लेकर और खड़ा होकर खाओ, ऐसा लगता है कि कोई गरीब इंसान खा रहा हो। बने हुए शत्र बेमुहार खाते हैं और अपनी मेज़ पर होकर सवार खाते हैं, यानी कि सभी लोग मतलब बेलगाम ऊँट की तरह खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं और अपने मेज़ पर, मतलब कुछ लोग हैं जो कि अपने मेज़ पर सवार होकर खा रहे हैं, यानी कि कुछ लोग हैं जो कि कुर्सी पर बैठकर, टेबल पर बैठकर खा रहे हैं और कुछ ऐसी शान से जैसे उधार खाते हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं जो कि इस तरह खा रहे हैं, ऐसे शान से खा रहे हैं जैसे कि उधार खा रहे हों, ठीक है ना। शिकम गरीब की फर्स्ट एड होती है, dinner के साथ में फौजी परेड होती है। मतलब यहाँ पर सैयद मोहम्मद जाफ़री बोल रहे हैं कि Khada dinner ये एक ऐसा dinner है ना कि मैं क्या ही बताऊँ, लगता है कि dinner के साथ में फ़ौजी परेड हो रहा है, यानी कि सभी लोग दौड़ रहे हैं खाने के लिए, जाकर दौड़ कर प्लेट में भोजन डालो और फिर खड़ा होकर खाओ, फिर घटा, फिर दौड़ कर जाओ, फिर लाओ खाओ, मतलब ऐसा लग रहा है कि सभी लोग परेड कर रहे हों खाने के लिए, ठीक है ना। dinner के साए में फ़ौजी परेड हो रहा हो उस तरह। खड़े हैं मेज़ किनारे जो एक प्लेट लिए, उन्हीं ने कोफ्ते अपने लिए लपेट लिए, इधर उधर के जो खाने थे समेट लिए, खड़ा था मैं पीछे सौ में रह गया प्लेट लिए, यह मेज़ हो गई खाली, अब और क्या होगा, पुलाव खाएंगे बाब फातिहा होगा। यहाँ पर बोल रहे हैं कि खड़े हैं मेज़ किनारे जो एक प्लेट लिए, ठीक है ना, जो एक मेज़ के किनारे प्लेट लिए खड़े हैं उन्हीं ने कोफ्ते लपेट लिए, इधर उधर के जो खाने थे सब समेट लिए। मतलब वो जो व्यक्ति है जो कि प्लेट लिए खड़ा हुआ था मेज़ के किनारे, उन्होंने उसने कोफ्ते भी लपेट लिया और इधर उधर के जितने भी खाने थे उसी ने लपेट लिए, और मैं बेचारा सौ लोगों के पीछे खड़ा था, खड़ा था पीछे सौ में रह गया प्लेट लिए, यानी कि सौ लोगों के पीछे मैं प्लेट लिए खड़ा था और मैं सौ के लोगों के पीछे का पीछे प्लेट लिए ही रह गया, यह मेज हो गई खाली, अब और क्या होगा, पुलाव खाएंगे बाबे पर। यानी कि सभी लोग जो है ना, मैं सौ लोगों के पीछे खड़ा हुआ था प्लेट लेकर, और बाकी जितने भी लोग थे वो जाकर जितने भी भोजन रखे हुए थे सब लोग अपने अपने प्लेट में ले लिए, कोफ्ते लपेट लिए, सभी लोग इधर उधर का खाना ले लिए लो, और मैं बेचारा प्लेट का प्लेट लिए रह गया और यहाँ मेज़ जो है ना वो खाली हो गई। अब क्या होगा, थी एक मुर्ग की टांग और रकीब ले भागा, मेरा नसीब भी जागा पर देर में जागा, कबाब उठाया तो उसमें लिपट गया धागा। dinner ये क्या के ना पीछे है जिसका ना आगा, ये क्या खबर थी, मैं आया था जब dinner खाने, हकीकतों को संभाले हुए है अफसाने। यहाँ पर सैयद मोहम्मद जाफ़री बोल रहे हैं कि थी एक मुर्ग की टांग, यानी कि एक मुर्गे की टांग थी, मैं चाह रहा था कि मैं उसको ले लूँ, मतलब अपने प्लेट में ले लेना चाह रहा था, लेकिन उसको किसी दूसरे व्यक्ति ने ले लिया, दूसरे इंसान वो मुर्ग की टांग अपने प्लेट में रख लिया, यानी कि वो लेकर चला गया। मेरा नसीब भी जागा पर देर से जागा, यानी कि मेरा भी नंबर आया लेकिन देर से आया। कबाब उठाया तो उसमें लिपट गया धागा, जब मैंने कबाब उठाकर अपने प्लेट में रखा तो देखा कि उसमें धागा ही है, धागा लिपट गया है। dinner ये क्या है जिसके आगे ना पीछे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, स-, सभी लोग दौड़े पड़े हैं अपने हिसाब से, मतलब जिसमें कोई लगाम ही नहीं है, बेलगाम ऊँट की तरह इधर उधर दौड़ कर सभी लोग खा रहे हैं, जिसके आगे पीछे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। ये क्या खबर थी, मैं आया था खाने और मुझे इस चीज़ की खबर ही नहीं थी, और ये कैसा खाना खिलाया जा रहा है। मतलब अब सैयद मोहम्मद जाफ़री गए थे dinner खाने के लिए, वहाँ पर क्या क्या हुआ था, हकीकत क्या है, हकीकतों को संभाले हुए अफसाने, यानी कि आगे जो है ना वो हकीकत को बता रहे हैं। अब आगे नज़्म में देखिए लिखा गया है, हकीकतों का ना कहना ज़माना साजी है, यह शख्स देखने में बड़ा नमाजी है, यही उड़ाएगा मुर्गी जो मोटी ताजी है, dinner ये क्या है, यह घोड़े दौड़ की सी बाजी है, लगाई भूख में महमीज़ जिसने पार हुआ, नहीं तो मेरी तरह से dinner में ख्वार हुआ। यहाँ पर बोल रहे हैं कि हकीकतों का क्या कहना, मतलब मैं क्या हकीकत बताऊं। एक शख्स था जो देखने में तो बड़ा ही नमाजी लग रहा था, ठीक है, लेकिन खाने में।
मत पूछिए, खाने में एकदम जैसे कि लग रहा हो खुद अकेले एक मोटी ताज़ी मुर्गी को उड़ाएगा। <laughs> यानी कि खाने में इतना बेलगाम ऊँट की तरह खा रहा है जैसे कि लग रहा हो कि वो खुद अकेले एक मोटी ताज़ी मुर्गी को खा जाएगा, इस तरह वो खा रहा था। मत पूछिए क्या बताया जाए। dinner ये क्या है, यह घोड़े दौड़ की सी बाजी है। ये कैसा dinner है कि सभी लोग घोड़े की तरह दौड़ रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि घोड़े की दौड़ की बाजी लगी हुई हो। ठीक है, लगाई भूख में महमीज जिसने पार हुआ, मतलब कि जिसको भूख लगी है अगर उसने मेहनत की तो उसको तो खाना मिल जाएगा। मतलब जिसने महमीज़ लगाई, भाग दौड़ किया, उसको खाना मिल जाएगा, उसका तो पेट भर जाएगा। लेकिन नहीं तो मेरी तरह से dinner में ख्वार हुआ, यानी कि जो इंसान मेरी तरह अगर मिल गया ना वहाँ पर, तो उसको तो कुछ नहीं मिलने वाला है, मेरी तरह भूखा ही पड़ा रह जाएगा। ठीक है, यानी कि इस भोजन को करने के लिए, इस खड़े dinner में खाना खाने के लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है ना, भाग दौड़ करना पड़ेगा, तभी आप लोगों का पेट भरेगा, नहीं तो भूखे ही चले जाओ घर और जाकर सो जाओ। वह एक मेज़ ख़वातीन गर्द सफ़ारा, लबों से उनकी रवा ख्वाह गुफ्तगू का फवारा। मैं एक गोशे में सहमा खड़ा हूँ बेचारा, कि यह हटे तो उठाऊँ मैं नान का पारा। असीर हल्क़े खुबा जो मुर्ग वहाँ वो माही है, तो हम में शहीद सितम हाय कम निगाही है। यहाँ पर बोल रहे हैं सैयद मोहम्मद जाफ़री कि वहाँ पर एक मेज़ है और मेज़ के चारों तरफ इर्द गिर्द जो है ना ख़वातीन है, यानी कि ढेर सारी औरतें हैं। और ऐसा हो सकता है कि जहाँ पर ढेर सारी औरतें हों और वहाँ पर बातें ना हों, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो वहाँ पर ढेर सारी औरतें हैं और उनके लबों से गुफ्तगू का फव्वारा निकल रहा है, यानी कि ढेर सारे बातें हो रही हैं, ठीक है, गुफ्तगू हो रहा है, गुफ्तगू का फव्वारा निकल रहा है। और बेचारा मैं एक गोशे में सहमा खड़ा हूँ, इंतज़ार कर रहा हूँ कि कब ये सारी औरतें हटे तो मैं एक जाकर नान का पारा उठा लूँ। नान रोटी मतलब उठाने के लिए इंतज़ार कर रहे थे कि कब ये औरतें हटे, ठीक है। मुर्ग व मछली के चारों तरफ खड़े हुए हैं सभी लोग, ठीक है, वहाँ जाने की जगह नहीं मिल रही है। ऐसा लग रहा है कि बिना खाए पिए ही यहाँ से आज निकलना पड़ेगा, ठीक है, लग रहा है कि आज मैं भूखा ही रह जाऊँगा। ये बोल रहे हैं कौन? सैयद मोहम्मद जाफ़री। और फाइनली यहाँ पर भी हो जाता है क्या, Khada dinner नाम का ये नज़्म कंप्लीट। और देखें कितने अच्छे तरीके से मजाक उड़ाए हैं, मतलब वाकई में ऐसा कहीं कहीं होता है, लेकिन अगर व्यवस्था अच्छा रखा जाएगा तो इस तरह मतलब भाग दौड़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और बहुत ही ज़्यादा मजाक उड़ा दिया गया है Khada dinner की, जैसे भी हो, मतलब यहाँ पर हो गया आप लोगों का नज़्म कंप्लीट। अब लास्ट चैप्टर है जिसका नाम है आरिफ की मौत पर, 23वां चैप्टर। चलिए इसको कंप्लीट कर लेते हैं। आरिफ की मौत पर ये क्या है, ये मरसिया है। मरसिया कहते हैं, मरसिया जो ये लफ्ज़ है ना, अरबी लफ्ज़ रेसा से बना हुआ है, जिसका मतलब होता है रोना और मातम करना। मरसिया किसे कहते हैं? वैसी नज़्म जिस नज़्म में किसी शख्स की मौत पर रंज व गम का इजहार किया गया हो, उस नज़्म को कहते हैं मरसिया। यानी कि मरसिया नज़्म कविता की तरह लिखी जाती है, ठीक है ना, शेर व शायरी के अंदाज़ में ही लिखी जाती है, लेकिन उस नज़्म में, उस मरसिए में किसी शख्स की मौत का रंज व गम होता है, ठीक है। तो वही ये जो मरसिया लिखा गया है किसके मौत पर लिखा गया है? तो आरिफ़ की मौत पर लिखा गया है। और आरिफ़ कौन है? तो मिर्ज़ा गालिब का भांजा है आरिफ़, ठीक है ना। मिर्ज़ा गालिब जो है ना अपने भांजे आरिफ़ की मौत पर ये मरसिया लिखे रहते हैं। और आप लोग जानते हैं मिर्ज़ा गालिब मशहूर शायरों में से एक, ठीक है। मिर्ज़ा गालिब असदुल्ला ख़ां गालिब इनका पूरा नाम है और इनके बारे में तो आप लोग जान ही चुके हैं, इनका ख़त पढ़े थे, ये ख़ुतूत निगारी भी किए हैं। अब देखिए यहाँ पर मरसिया भी लिखे हैं इन्होंने, यहाँ तक कि गज़ल, नज़्म, ठीक है, मतलब अलग अलग सिन्फ़ सिन्फ़ में इन्होंने तबा आज़माई की है, हर एक चीज़ लिखे हैं, लगभग चीज़ों को इन्होंने लिखा है। और यहाँ पर इनके मरसिया को पढ़ना है। अक्सर इनकी गज़ल और शेर व शायरी से लोग इनको पहचानते हैं, मतलब गज़ल के वजह से, लेकिन यहाँ पर इन्होंने मरसिया भी लिखा है। और पिछले चैप्टर में आप लोगों को इनके ख़ुतूत भी पढ़कर बताई थी, तो यहाँ पर आप लोगों को मरसिया पढ़ना है। लेकिन फ़िलहाल मिर्ज़ा गालिब के बारे में जो डिटेल्स दिया गया है आप लोगों के बुक में वो तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, आप लोग जानते भी होंगे, ठीक है ना। मिर्ज़ा गालिब के बारे में लगभग चीज़ों को मैं आप लोगों को बहुत ही पहले जब इनका ख़ुतूत हम लोग पढ़ रहे थे तो मैं आप लोगों को बताई थी कि इनका इनका जन्म जो हुआ था, पैदाइश सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को हुई थी और इनकी मौत कब हुई, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुई थी। इनके जो वालिद हैं, वालिद का नाम है अब्दुल्ला बेग, ठीक है। तो अब्दुल्ला बेग जो है वो लखनऊ आए थे, लखनऊ से हैदराबाद गए और हैदराबाद में ही जब मिर्ज़ा गालिब पाँच साल के थे यानी कि अट्ठारह सौ दो में ही इनके वालिद का इंतकाल हो गया था, ठीक है ना। और फिर इनकी जो तालीम तरबियत और परवरिश जो है ना किसने किया था, मिर्ज़ा गालिब पाँच साल के थे और पाँच साल की उम्र में इनके पिताजी की मौत हो गई, तो फिर परवरिश इनके चचा जो है ना नसरुल्लाह बेग ने किया था। चचा का नाम क्या है, नसरुल्लाह बेग। और मिर्ज़ा गालिब की माँ वालिदा का नाम है इज़्ज़तुन्निसा बेगम। ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बताई भी हूँ जब ख़त पढ़ रहे थे तो, ठीक है। और इनके जो आबा अजदाद थे यानी कि बाप दादा, वो ईरान से हिंदुस्तान आए थे। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है कि मिर्ज़ा गालिब के आबा अजदाद कहाँ से हिंदुस्तान आए थे। ऑप्शन ए में दिया रहेगा इराक़, ऑप्शन बी में दिया रहेगा ईरान, सी में दिया रहेगा तेहरान और डी में दिया रहेगा बगदाद। तो यहाँ पर जो स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं ना वो इराक़ और ईरान में कंफ्यूज हो जाते हैं, गलती से इराक़ लगा कर चले आते हैं। ध्यान में ये बात आप लोग इम्पोर्टेंट समझते हुए अपने माइंड में फिट कर लीजिए कि मिर्ज़ा गालिब के जो आबा अजदाद थे वो ईरान से हिंदुस्तान आए थे, इराक़ लगा कर नहीं चले आइएगा, ईरान ईरान से हिंदुस्तान आए थे मिर्ज़ा गालिब के आबा अजदाद, ठीक है ना। क्वेश्चन अगर आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछे तो ईरान लगा कर आना है, ठीक है। बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार ये क्वेश्चन फेमस है। मिर्ज़ा गालिब के बारे में लगभग चीज़ों को तो आप लोग जान ही गए। चलिए अब इस, ये जो मरसिया है ना, देखिए उर्दू शायरी के हिसाब से मरसिया, उर्दू शायरी के हिसाब से मरसिया उस नज़्म को कहते हैं जो हज़रत इमाम हुसैन और शुहदाए करबला के ऊपर लिखा गया हो, यानी कि हमारे इमाम हसन हुसैन और करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं उनके ऊपर नज़्म लिखा जाए, मतलब उनके उनके शहीद होने पर, उनकी मौत पर रंज व गम का इजहार करते हुए, उस वाक़ये को याद करते हुए अगर नज़्म लिख दिया गया तो उस नज़्म को उर्दू शायरी के हिसाब से कहते हैं मरसिया। और अगर किसी शख्स की, मतलब किसी नॉर्मल इंसान की, जैसे कि हम लोग एक साधारण इंसान हैं, तो कि अगर किसी इंसान की मौत हो जाती है और उस इंसान की मौत पर रंज व गम का इजहार करते हुए जो नज़्म लिखी जाती है उसको कहते हैं शख्सी मरसिया। तो उर्दू शायरी के हिसाब से जो है ना मरसिया दो प्रकार का, एक मरसिया जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन और करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं उनके ऊपर नज़्म लिखा गया हो, ठीक है, तो उसको कहते हैं मरसिया, उसी को रियली में कहते हैं मरसिया। लेकिन शख्सी मरसिया किसी शख्स की मौत पर, नॉर्मल इंसान की मौत पर जो मरसिया लिखी जाए उसको कहते हैं शख्सी मरसिया। तो याद रखिएगा ये एक मरसिया है, लेकिन ज़्यादातर मरसिया ही बोला जाता है। अब किसी भी इंसान की मौत पर अगर लिखा जाए, रंज गम का इजहार करते हुए उसकी खूबियों को बताया जाए, ठीक है, गम का इजहार किया जाए उस नज़्म में, तो उस नज़्म को नॉर्मली मरसिया ही कहते हैं, ठीक है। तो चलिए, जो आरिफ हैं यानी मिर्ज़ा गालिब के भांजे हैं आरिफ, इनका पूरा नाम याद रखिएगा ज़ैनुल आबिदीन ख़ां आरिफ। इनका पूरा नाम क्या है? ज़ैनुल आबिदीन ख़ां आरिफ, ठीक है। इन्हीं के मौत पर मिर्ज़ा गालिब जो है ना मरसिया लिखे रहते हैं, ठीक। चलिए मैं अब पढ़कर आप लोगों को बता देती हूँ। देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि लाजिम था कि देखो मेरा रास्ता कोई दिन और, तन्हा गए क्यों अब रहो तन्हा कोई दिन और। यहाँ पर जो है ना मिर्ज़ा गालिब अपने भांजे आरिफ को बोल रहे हैं कि लाजिम था, तुम ज़रूर ज़रूरी था कि तुम मेरा रास्ता देखते, मेरा कुछ दिन और रास्ता देख लेते, लेकिन तुम तो तन्हा ही चले गए, अकेले ही चले गए इस दुनिया को छोड़कर, अब रहो तन्हा कोई दिन और, ठीक है। यानी कि बोल रहे हैं कि ज़रूरी था कि तुम मेरा भी रास्ता कुछ दिन देख लेते, ठीक है, लेकिन तुम तन्हा चले गए, अकेले ही चले गए इस दुनिया को छोड़कर, तो अब रहो तन्हा। मिट जाएगा सरगर तेरा पत्थर ना घिसेगा, हो दर पर तेरे नासिया फरसा कोई दिन और। बोल रहे हैं कि तुम्हारे दर पर मेरा सर जो है ना घिस जाएगा, पत्थर यहाँ पर सरगर तेरा पत्थर ना पत्थर ना घिसेगा, लेकिन मेरा जो सर है तुम्हारे दर पर है और सर जो है ना मेरा घिस जाएगा तेरे दर पर। आए हो कल और आज कहते हो जाऊं, माना कि हमेशा नहीं अच्छा कोई दिन और। बोल रहे हैं यहाँ पर मिर्ज़ा गालिब अपने भांजे को कि कल ही कल ही तुम आए हो और आज तुम कहते हो कि मैं जाऊं, माना कि हमेशा नहीं अच्छा कोई दिन और। मानता हूँ कि हमेशा अच्छा दिन नहीं होता, कोई कोई मतलब ऐसा दिन हो जाता है जो कि बहुत ही बोरिंग जाता है, बहुत ही ख़राब दिन हो जाता है, लेकिन हाँ तुम कुछ दिन और इंतज़ार कर लेते। माना कि हाँ हर दिन अच्छा नहीं होता है, कोई दिन बेकार भी होता है, लेकिन तुम इंतज़ार तो कर लेते। आए तुम कल ही आए हो और आज बोल रहे हो कि मैं जाऊं, जाते हुए कहते हो क़यामत को मिलेंगे, क्या खूब क़यामत का है गोया कोई दिन और। बोल रहे हैं मिर्ज़ा गालिब अपने भांजे को, जाते हुए तुम कहते हो कि हम क़यामत को मिलेंगे, क्या क़यामत इतनी जल्दी आने वाली है? हाँ, ए फल के पीर जवां था अभी आरिफ, क्या तेरा बिगड़ता जो न मरता कोई दिन और। यहाँ पर मिर्ज़ा गालिब अपने भांजे को बोल रहे हैं कि हाँ, मतलब उनकी आत्मा को आप यूँ कह सकते हैं, बोल रहे हैं कि अभी मेरा आरिफ जो है ना फल के पीर जवां था, अभी वो जवां था, क्या तेरा बिगड़ जाता कि कुछ दिन और वो ज़िंदा रह जाता, तो मतलब कुछ दिन और ज़िंदा रह जाता मेरा भांजा, मेरा आरिफ कुछ दिन और ज़िंदा रह जाता तो तेरा क्या बिगड़ जाता। तुम माहे शबे चार दिहम थे मेरे घर के, फिर क्यों ना रहा घर का वो नक्शा कोई दिन और। तुम हमारे घर के चौदहवीं के चांद की तरह थे, तुम इस घर के एक तरह चिराग थे जिससे पूरा घर रोशन हुआ करता था। तुम्हारे चले जाने के बाद फिर क्यों ना रहा घर का वो नक्शा कोई दिन और। मतलब तुम्हारे चले जाने के बाद ये घर का जो नक्शा है ये पहले जैसा क्यों ना रहा, क्यों सब कुछ बदल चुका है, चारों तरफ सन सुन सन्नाटा ही है, पूरा घर का जो नक्शा है ना टोटली बदल चुका है तुम्हारे जाने के बाद। तुम कौन से थे ऐसे खरे दाद व सतद के करता मलकुल मौत तकाज़ा कोई दिन और। बोल रहे हैं कि तुम्हारे अंदर वो कौन सी ख़ास बात थी, वो क्या क्वालिटी थी जो मलकुल मौत को भी पसंद आ गई और मलकुल मौत तुमको लेकर चला गया। ऐसी क्या क्वालिटी थी तुम्हारे अंदर। मुझसे तुम्हें नफ़रत सही नैयर से लड़ाई, बच्चों का भी देखा ना तमाशा कोई दिन और। बोल रहे हैं मिर्ज़ा गालिब अपने भांजे को कि मुझसे तुम्हें नफ़रत ही थी, मतलब हमें हमें और तुम्हें लड़ाई ही हुआ करती थी, ठीक है ना, मतलब तुम मुझसे नफ़रत करते थे तो चलो नफ़रत ही सही, नैयर से लड़ाई, नैयर एक लड़का का नाम है, तो तुम नैयर से लड़ाई ही करते थे तो लड़ाई ही करते, बच्चों का तमाशा भी तुमने नहीं देखा था, काश तुम उनके साथ खेलते, उनसे हंसी मजाक करते, तुम कुछ दिन उनका और तमाशा देख लेते, बच्चों का भी तमाशा, बच्चों का भी देखा ना तमाशा कोई दिन और, यानी कि बच्चों का भी तुमने तमाशा कुछ दिन नहीं देख पाए, ठीक है। गुजरी ना बहरहाल या मुद्दत खुश व ना खुश, करना था जवा मुर्ग गुजारा कोई दिन और। बोल रहे हैं कि अपने भांजे को बोल रहे हैं कि तुम्हारी अभी तो पूरी ज़िंदगी पड़ी हुई थी, तुम्हें तो अपनी पूरी ज़िंदगी अभी गुजारनी बाकी थी, लेकिन पता नहीं तुम्हारे अंदर वो कौन सी ख़ास बात है जो कि मलकुल मौत को भी पसंद आ गई और मलकुल मौत तुमको लेकर चला गया। खैर जो भी हो, हमारी ज़िंदगी जिस तरह से गुज़र रही है, मतलब ये खुशी में गुज़रे या फिर दुख में गुज़रे, लेकिन तुम्हारे बिना ना एक अधूरा अधूरा सा है तुम्हारी ज़िंदगी, ये तुम्हारे बिना ये ज़िंदगी ज़िंदगी अब ना रही। काश तुम रहते तो पहले जैसा मतलब वो कहीं नोक झोंक रहता, ठीक है। तुम मुझसे नफ़रत करते थे, चलो नफ़रत ही करते, ठीक है ना, लड़ाई करते थे लड़ाई करते, लेकिन काश तुम ज़िंदा रहते, ठीक है। अब हमारी ज़िंदगी खुशी में गुजरे या फिर दुख में गुजरे, लेकिन तुम्हारे बिना ये ज़िंदगी जो है ना सुनसान सा हो गया है। नादा हो जो कहते हो, क्यों जीते हो गालिब, किस्मत में है मरने की तमन्ना कोई दिन और। गालिब अपना तखल्लुस यूज़ किए हैं और बोल रहे हैं, अपने आप को ही बोल रहे हैं कि गालिब तुम नादा हो जो कहते हो कि क्यों जीते हो गालिब, यानी कि अपने आप को वो कह रहे हैं कि क्यों जीते हो गालिब, अब तो तुम्हें मर जाना चाहिए, लेकिन गालिब तुम नादान हो, तुम जानते नहीं किस्मत में है मरने की तमन्ना कोई दिन और, किस्मत तुम्हें जब चाहेगी ना तभी मारेगी। तुम्हारे चाहने या फिर ना चाहने से कुछ भी नहीं होगा। तुम नादान हो जो कि कह रहे हो कि मुझे अब जीने से कोई फ़ायदा नहीं है, मुझे मर जाना चाहिए, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर है। किस्मत जब चाहेगी तभी तुमको मारेगी, जिस तारीख को चाहेगी, जिस समय को चाहेगी उसी वक्त मारेगी। तुम्हारे चाहने या फिर ना चाहने से कुछ भी नहीं होने वाला है। तो यहाँ पर फाइनली हो जाता है ये मर्सिया भी कंप्लीट। तो ये चार चैप्टर आज के इस मात्र एक वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लिए। बहुत खुशी हो रही है इन चार चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया है, लेकिन हाँ चारों चैप्टर हम लोग कंप्लीट तो कर लिए, तेईस चैप्टर तो, तो कंप्लीट हो गया ना, ये बहुत बड़ी खुशी की बात है। और इसी तरह धीरे धीरे करके हम लोग टोटल जितना भी चैप्टर है ना, टोटल उर्दू का बुक ही कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। उस वक्त से मैं खड़े होकर पढ़ा रही हूँ आप लोग के लिए, इतना ज़्यादा एफर्ट करती हूँ तो मैं जो कुछ भी समझाती हूँ समझ में आता है तो कमेंट में लिख दे कि हाँ समझ में आ रहा है, और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक कर दें। इतने सारे एफर्ट के बदले में आप सभी लोगों से बस इतना कहती हूँ कि आप लोग जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दें। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दें। ये आप लोगों का लाइक शेयर ही हमें मोटिवेट करता है इस तरह के एफर्ट करते रहने की और निरंतर क्लास लेते रहने की, ठीक है ना। तो जितना ज़्यादा हो सके लाइक लाइक तो एक ही बार किया जाता है, शेयर जितना ज़्यादा हो सके कर दें। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। आई होप आप लोग यहाँ तक तो स्क्रीनशॉट लिए नहीं होंगे, लेकिन ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ और आई होप आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे, ठीक है। अगले वीडियो में हम लोग चौबीसवें चैप्टर से स्टार्ट करेंगे, वो जो कि मसनवी होगा। मसनवी क्या है ये आप लोग को अगले वीडियो में ही पता चलेगा। अब देखिए अगले वीडियो में कितना चैप्टर कंप्लीट होता है, लेकिन हाँ बहुत जल्द कंप्लीट होगा आप लोगों का उर्दू का बुक। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।